सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रियलमी और रेडमी की तरफ से। रेडमी का Note 10 Pro, इसकी कीमत है दोस्तों सत्रह हज़ार। दूसरी तरफ है रियलमी का 8 Pro, ये आपको मिल जाएगा इससे एक हज़ार महंगा अट्ठारह हज़ार में। तो दोनों में एक हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अट्ठारह हज़ार में आपको Realme 8 Pro के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है, इसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है और एक पैंसठ वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। तो चार्जर आपको बहुत ज़्यादा फास्ट मिलता है Realme 8 Pro के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 8 Pro के साथ अट्ठारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है, कवर भी अच्छा है, इसी के साथ दोस्तों आपको चार्जर भी बहुत फास्ट मिल जाता है। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप एक हज़ार कम खर्च करते हैं तो रेडमी के Note 10 Pro के साथ क्या-क्या दिया गया है सत्रह हज़ार में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है, जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, वैसे ही कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। इसके बाद आपको मिल जाता है कवर, इसकी भी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। मोबाइल दिया गया है इसके बाद रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है Realme 8 Pro की तरह। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो इसके साथ आपको दिया गया है तैंतीस वाट का चार्जर, Realme 8 Pro के साथ आपको मिलता है पैंसठ वाट का चार्जर। ज़्यादा बढ़िया चार्जर आपको Realme 8 Pro के साथ ही दिया गया है, तो एक खूबी आपको Realme 8 Pro में ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है इससे। बाकी दोस्तों उसकी कीमत भी एक हज़ार ज़्यादा है Note 10 Pro से। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों के साथ आपको अपनी अपनी जगह बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। इस चीज़ में दोनों अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो Realme 8 Pro के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, क्वालिटी वैसे बहुत ज़्यादा बढ़िया है, स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 10 Pro के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ और इसके अंदर आपको मैट फिनिश में डिज़ाइन मिल जाता है। तो दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है, ज़्यादा प्रीमियम डिज़ाइन है रेडमी के Note 10 Pro का ही। मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। देखने में तो वैसे दोनों ही बढ़िया लग रहे हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Realme 8 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 108 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme 8 Pro के अंदर बहुत बढ़िया मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Note 10 Pro के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच मेगापिक्सल का, चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वैसे तो वो आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Realme 8 Pro के अंदर ही। कैमरे को लेकर ये और ज़्यादा बेटर है Redmi के Note 10 Pro से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी में ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से मुझे Note 10 Pro ज़्यादा पसंद आया। बाकी दोस्तों देखने में वैसे दोनों अच्छे ही लग रहे हैं। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Realme के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.5 इंचेस के आसपास, लगभग साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको। Note 10 Pro के अंदर आपको 6.67 इंचेस की डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा, तो डिस्प्ले साइज़ में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है Redmi का Note 10 Pro। बाकी दोस्तों दोनों के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। बात करें दोस्तों यूजर इंटरफेस के बारे में तो Redmi के अंदर आप इससे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। Realme 8 Pro के अंदर आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों इन दोनों के डिस्प्ले के अंदर आपको एक खूबी ज़्यादा अच्छी दी गई है Redmi के Note 10 Pro के अंदर कि इसके डिस्प्ले में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो जब आप इन दोनों को यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है बहुत ज़्यादा Note 10 Pro के अंदर ही, क्योंकि इसके डिस्प्ले के अंदर आपको रिफ्रेश रेट ज़्यादा दिया गया है Realme 8 Pro से। अब दोस्तों दोनों के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी दोनों की डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोस्तों दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है पंच होल कैमरे वाला, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा मिल जाता है दोनों के अंदर। Realme के अंदर आपको लेफ्ट साइड पर दिया गया है, Redmi में आपको बीच में मिल जाता है। कैमरे का जो साइज़ है वो Redmi के Note 10 Pro के अंदर आपको और कम दिया गया है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, वो आपको दोनों के अंदर बढ़िया मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो तो आपको दोनों के अंदर बढ़िया दी गई है, लेकिन साइज़, डिज़ाइन और रिफ्रेश रेट ये तीन को भी आपको ज़्यादा अच्छे मिल जाती हैं Redmi के Note 10 Pro के अंदर, वो भी एक हज़ार कम कीमत में। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है दोनों के अंदर। दोस्तों Note 10 Pro में आपको हेडफोन जैक ऊपर की तरफ मिलता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। Redmi में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। Realme 8 Pro में डिस्प्ले के अंदर है। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है।
रेडमी के Note 10 Pro के अंदर आपको I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉयड 11, ये दोनों में खूबी है। और दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज दोनों के अंदर आपको बराबर मिल जाती है। इस चीज़ में देखा जाए तो Note 10 Pro ज़्यादा बढ़िया है, कीमत 1000 कम है और रैम और स्टोरेज आपको Realme 8 Pro के बराबर दी गई है। दोस्तों Realme 8 Pro के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की, Note 10 Pro के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है आराम से, और भी ज़्यादा बढ़िया मिलता है Note 10 Pro के अंदर। इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। लेकिन दोस्तों चार्जर की जो खूबी है वो Realme 8 Pro की ही ज़्यादा बढ़िया है, चार्जर इसके साथ ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Realme 8 Pro में आपको दिया गया है Snapdragon seven twenty G processor. Note 10 Pro के अंदर आपको 1000 कम कीमत में मिल जाता है Snapdragon seven thirty two G processor. अब देखिए अगर आप एक बहुत ही ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो इन दोनों के अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और भी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, थोड़ा बेटर Note 10 Pro के अंदर। कीमत भी 1000 कम है और उसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, परफॉर्मेंस को लेकर ये और ज़्यादा अच्छा है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है और आपको रियलमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। तो दोस्तों देखिए अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो आप Realme 8 Pro खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको चार्जर ज़्यादा अच्छा चाहिए तो भी आप Realme 8 Pro लीजिएगा, इसके अंदर आपको चार्जर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। बॉक्स के अंदर आपको पैंसठ वाट का मिल जाता है जो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप Note 10 Pro खरीदिएगा, क्वालिटी डिज़ाइन की इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। इसी के साथ अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो भी आप Note 10 Pro खरीदिएगा, डिस्प्ले इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। रिफ्रेश रेट, डिज़ाइन, साइज़ हर चीज़ ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। क्वालिटी वैसी ही है एमोलेड Realme 8 Pro की तरह। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो भी आप Note 10 Pro खरीदिएगा, इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। आखिर में दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप Note 10 Pro खरीदिएगा, इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है, वो भी 1000 कम कीमत में। वैसे रैम और स्टोरेज भी इसके अंदर आपको Realme 8 Pro के बराबर ही दी गई है, वो भी 1000 कम कीमत के अंदर। तो दोस्तों देखा जाए तो Realme 8 Pro में आपको दो खूबियाँ दी गई हैं, एक तो बहुत बढ़िया कैमरा, दूसरा चार्जर बहुत अच्छा है। अगर आपको ये दो चीज़ अच्छी चाहिए तो आप Realme 8 Pro खरीदिएगा। बाकी दोस्तों पांच खूबियाँ हैं Note 10 Pro के अंदर 1000 कम कीमत में। एक तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया दी गई है, दूसरा प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, तीसरा, इसके अंदर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी दी गई है। चौथा, इसके अंदर आपको बैटरी बढ़िया दी गई है। और पांचवा दोस्तों, इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज कम कीमत के अंदर Realme 8 Pro के बराबर मिल जाती है। तो वैसे दोस्तों देखा जाए तो 1000 कम कीमत में खूबी आपको और ज़्यादा ही दी गई है Note 10 Pro के अंदर। इन दोनों के कंपैरिजन में ज़्यादा खूबियाँ होने की वजह से Note 10 Pro अच्छा है। बाकी दोस्तों अगर आपको Realme 8 Pro की खूबियाँ पसंद आई तो आप इसको भी ले सकते हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। ज़्यादा बेटर है Note 10 Pro ही, क्योंकि कम कीमत में Features ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। मुझे भी पर्सनली Note 10 Pro ही ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।